हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT एक्सपर्ट 666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं 2023 के लिए रीडिंग करने जा रही हूँ और मैंने ज़ोडिएक साइन लिया है लियो। लियो यानी कि Singh Rashi, ठीक है। Singh Rashi की love life कैसी रहेगी और प्रोफेशनल लाइफ यानी कि career आपका कैसा रहेगा, वो मैं दोनों देखने जा रही हूँ, ठीक है। रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी है, अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कीजिएगा, वहाँ पे एक नंबर है, मुझे मैसेज कीजिएगा, सारी जानकारी मिल जाएगी। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस पे मैं रीडिंग करती हूँ और एक दो क्वेश्चन के लिए रीडिंग नहीं लेती हूँ मैं, फुल रीडिंग आपको मिलेगी जिसमें आपका नियरेस्ट फ्यूचर भी होगा, ठीक है। अगर आप विदेश से हैं तो बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस पे आप रीडिंग करा सकते हैं, ठीक है। तो चेक ज़रूर कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। <clears throat> ऑलराइट, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं वो 2023 के लिए है और मैंने ज़ोडिएक साइन लिया है लियो। लियो आपकी पर्सनल लाइफ को देख लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। दो हज़ार तेईस में आपके दिलो दिमाग में क्या चलेगा, ठीक है लियो। ऑलराइट, लियो के लिए शफलिंग कर लेते हैं। लियो राशि, Singh Rashi 2023, पर्सनल लाइफ या love life, क्या चलेगा दिलो दिमाग में 2023 में, क्या रहेगा आपके दिलो दिमाग में अपनी love life पर्सनल लाइफ को लेकर। चलिए क्या चीज़ें चलेगी देख लेते हैं। We have judgement, two of cups. मुझे ऐसा लगता है कि आ, आपका रिकन्सिलेशन संभव है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है किसी इंसान से आपका रिकन्सिलेशन होगा 2023 में, ठीक है। आपकी पार्टनरशिप वापस सही हो जाएगी। ये कोई पास से हैं, आपके एक्स हो सकते हैं, ठीक है। चलिए और देखते हैं, आप किसी से रिकनसाइल होंगे, ठीक है। हो सकता है लिटरली आपकी शादी की कोई बात चल रही है तो वो शादी की बात पूरी होने वाली है, ठीक है। किसी से पहले नाता टूट गया था या फिर दोबारा एंगेजमेंट उसी से हो रही है, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। चलिए देखते हैं और क्या है। Eight of wands, love arrows, two of pentacles. किसी से बात करने के लिए आपके माइंड में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, आपकी चीज़ें बैलेंस नहीं है, यानी कि माइंड उनके लिए चाहता तो है बात करना लेकिन बात खुल के नहीं हो पा रही, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। तो 2023 में किसी से आप कम्युनिकेट करना चाहते हो लेकिन चाहकर भी आपके माइंड में कन्फ्यूजन बना हुआ है, ठीक है। अपनी love life में क्या है ऐसा जो आप बात करना चाहते हो, ठीक है। सीरियस टॉक हो सकती है कोई, ठीक है। और देखते हैं एट ऑफ सॉर्ड्स। अगेन आपके जो माइंड में अनबैलेंस चीज़ें हैं, मुझे ऐसा लगता है अपनी love life को लेके बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में आप आ गए हो, अपने आप को कंट्रोल करते हो। थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकती है, लेकिन जो भी सिचुएशन है आप उसमें अपने आप को कंट्रोल कर रहे हो, यानी कि कुछ करना तो चाहते हो, बहुत कुछ करना चाहते हो, रिकनसाइल चाहते हो, ठीक है, लेकिन अपने आप को कन्फ्यूजन के चलते या जगलिंग के चलते, दो ऑप्शंस में से जगलिंग कर रहे हैं आप, मुझे ऐसा लग रहा है, और इस जगलिंग के चलते आप अपने आप को कंट्रोल कर रहे हो, ठीक है। ये सब चीज़ें मैं आपकी love life के बारे में 2023 में देख रही हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं कि आप जिनके बारे में पूछ रहे हैं उनकी एनर्जीज़ क्या रहेगी आपके लिए। चलिए एनर्जीज़ देख लेते हैं। सबसे पहले 2023 LEO sign, लियो के पार्टनर की एनर्जी बताइए।
लियोस के लिए किस तरह की एनर्जी में है 2023 में? लियो के पार्टनर की एनर्जी चलिए चेक कर लेते हैं आपके पार्टनर किस मूड में है 2023 में, क्या होगा, पॉसिबिलिटीज़ हैं गाइज। ओके, जनरल रीडिंग है, जितना मैच करे उतना ही लीजिएगा। 2023 LEO sign, चलिए देखते हैं आपके पार्टनर की एनर्जीज क्या है लियो आपके लिए, ठीक है। Anxiety, yes, number 18, number 46 chakra archangel Metatron, number 45 man holding a heart and walking away. और मुझे मेरे पास है 16 नंबर पेशेंस। हम्म। देखिए जनरल रीडिंग है, आपसे जितना भी मैच करे उतना ही लीजिएगा। यहाँ पे देखिए आपके जो भी पार्टनर हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं वो एनजाइटी में है, यानी कि कुछ डर लगे हुए इनको भविष्य के बारे में, ठीक है। आपके साथ सिचुएशन मुझे ऐसे लग रही है या तो वॉकआउट करने जा रहे हैं आपसे, ठीक है, कुछ छुपाते हुए नजर आ रहे हैं और इन्होंने अपने रास्ता जैसे कोई चेंज करना है, ठीक है। आ, जिस तरह से कार्ड आएंगे मुझे वही देखिए इनकी मेन एनर्जी पेशेंस की है। पेशेंस यानी कि बहुत धैर्य से कोई रास्ता चेंज करने का या कोई नई राह पकड़ने की सोच रहा है, ठीक है, लेकिन पेशेंटली सोच रहा है, ऐसा नहीं कि कोई जल्दबाजी है, ठीक है। इनको आपके रिलेशनशिप में सबसे पहला ही कार्ड इनकी एनर्जी क्या है, एनजाइटी है। इनको रातों में नींद नहीं आती, कोई परेशानी कोई प्रॉब्लम इनके दिमाग में या फिर आपके साथ मुझे चीज़ें इनकी ठीक नहीं लग रही। टू बी ऑनेस्ट यहाँ पे ये अपना दिल संभाल के बैठे हैं, आपको बहुत अच्छा मित्र मानते हैं, आपके लिए इनके दिमाग में क्लियरिटी है, लेकिन जो बात प्यार की होनी चाहिए वो नहीं। आप में फैमिली इश्यूज़ हो सकते हैं मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है, या फिर आपके जो पार्टनर हैं उनके जीवन में कोई अदर पर्सन हो सकता है, थर्ड पार्टी सिचुएशन, ठीक है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं 2023 में इनको वॉकिंग अवे वाली एनर्जी में देख पा रही हूँ, ठीक है। जितना आपसे मैच करे उतना ही लीजिएगा, या तो किसी सिचुएशन को छोड़ के आपके पास आएंगे या फिर आपकी सिचुएशन को छोड़ के किसी और के पास जाते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि ये न्यू लव को भी बताता है, ठीक है। ये वाला card man holding a heart, यानी कि किसी ने अपनी एनर्जीज़ को कंट्रोल करा हुआ है और अपने हार्ट को संभाल के रखा हुआ है किसी और के लिए, ठीक है। तो हो सकता है ये आपकी एनर्जी हो, यस, आपको एक बहुत अच्छा पार्टनर मानते हैं और आपसे डेफिनेटली आपसे चीज़ें इनकी क्लियर है, लेकिन फर्स्ट कार्ड ही हमें बता रहा है एनजाइटी, यानी कि ये जो इंसान है पास्ट में आपके साथ कुछ गलती कर चुका है या फिर गलतियों का पछतावा इनको होता है, और एनजाइटी यानी कि पास्ट की बातों को सोच के इनको बहुत दुख होता है, आ, आने वाले तूफान से घबरा रहा है कोई, ठीक है, रास्ता चेंज करना चाहता है। तो ये सब चीज़ें मिलके मुझे ओवरऑल इनकी और आपकी अच्छी बनती हुई नज़र नहीं आ रही, ओवरऑल मुझे ये दिखाई दे रहा है, ठीक है। सिचुएशन सबकी डिफर करेगी, ठीक है, आ, आप अपनी स्थिति से मैच कीजिएगा। आपके पार्टनर की स्थिति बता रही हूँ मैं, ठीक है। लियो, लियो के पार्टनर इस रिलेशनशिप को कैसे देखेंगे 2023 में, ओवरऑल इस रिलेशनशिप के बारे में कैसे देखेंगे, क्या सोच है उनकी, कैसे देखेंगे इस रिलेशनशिप को, चलिए देखते हैं। देखिए फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है मेरे पास, लियो के लिए फीलिंग्स क्या रहेगी इनके पार्टनर की? एट ऑफ पेंटिकल्स। लियो के लिए एक्शन क्या होंगे? ये कार्ड आने को है स्ट्रेंथ, और ये वाला कार्ड भी था, यस। दोनों मेजर आर्काना है, स्ट्रेंथ एंड दी एम्परर। चाहते क्या है लियो से? चाहते क्या है लियो से? Five of pentacles, clarify five of pentacles, चाहते क्या हैं? सेवन ऑफ पेंटिकल्स। देखिए यहाँ भी पेशेंस, यहाँ भी पेशेंस, ठीक है। सेवन ऑफ वॉन्ड्स, ये आपके लिए गिव अप नहीं करेंगे। एक्चुअली आपका इनका रिलेशन थोड़ा सा uh, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग एनर्जी मुझे भी यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपके लिए गिव अप नहीं करेंगे, आपके लिए स्टैंड लेते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। कोई आपके रिलेशनशिप में गिव अप नहीं करेगा, यानी कि आपसे चीज़ें चाहे अनबैलेंस हो लेकिन आपको छोड़ेगा नहीं कोई, ठीक है। फोर ऑफ पेंटिकल्स मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अपनी फीलिंग्स को दबाएंगे, छुपाएंगे, आपके रिलेशनशिप में क्या चाहते हैं आपसे बताएंगे नहीं, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये गिव अप नहीं करना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारी बातें आपसे छुपी हुई है, पता ही नहीं है आपको, ठीक है। ये बताना नहीं चाहते, बहुत ज़िद्दी इंसान आपके जो इंसान है वो मुझे बहुत ज़िद्दी लगा दिखाई दे रहे हैं, और डेफिनेटली ये खुद एरीज हो सकते हैं, लियो हो सकते हैं, और साइन कुछ भी हो सकता है। लिटरली मुझे आपके पार्टनर की एनर्जी ऐसी लग रही है कि ये जो इंसान है इस रिलेशनशिप पे इनकी फीलिंग्स क्या हैं, आपके लिए वर्कआउट करना, आपको पैसे से डेफिनेटली बहुत ज़्यादा सपोर्ट करना, ठीक है। ये अपनी फीलिंग्स को नहीं बता रहे लेकिन आपको सपोर्टिव रहेंगे, ठीक है। 2023 में मुझे ये दिखाई दे रहा है। और, और आपके लिए क्या है, एक्शन क्या होंगे? यस, कोई सच्ची बात बताना चाहता है, आपको कंट्रोल करने की एनर्जी रहेगी। ये आपको जो सच है वो नहीं बता रहे, ये कुछ और दिखाते हैं, अंदर कुछ और है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि दो फेस इनके हैं, मुझे ऐसा लग रहा है जो आप देख रहे हो वो नहीं है, अंदर कुछ और चल रहा है, ठीक है। और ये आपको डेफिनेटली प्रोटेक्ट और कंट्रोल करना चाहते हैं, ठीक है। एक्चुअली कोई पैसे सपोर्ट करके आपको कंट्रोल में रखना चाहते हैं, मुझे ऐसा दिखाई दिया। यहाँ पे देखिए आपसे चाहते क्या हैं, फाइव ऑफ पेंटिकल्स, आप कोल्ड रहें, ठीक है। कोई बात का सवाल जवाब इनसे ना करें। मुझे सिचुएशन किससे मिल रही है मुझे नहीं मालूम, लेकिन यहाँ पे ऐसा लगता है कि ये आपके साथ बहुत ही पेशेंटली चलना चाहते हैं, कोई जल्दबाजी नहीं है। आपका रिलेशनशिप बहुत स्टक स्टक होके चलता है और डेफिनेटली आपसे चुप रहने के लिए डिमांड करें, यानी कि ये बहुत ही जैसे कहते हैं ना किसी बात से डिसअपॉइंटमेंट है, ठीक है। तो आपसे डेफिनेटली ये चाहते हैं कि आप चुप रह के देखें सिर्फ, ठीक है, इनसे कोई सवाल जवाब ना करें। और ये आपके रिलेशनशिप में ग्रोथ तो चाहते हैं लेकिन बहुत ही पेशेंस चल रहा है कोई आपके लिए, ठीक है। आप पेशेंस रखें, आपको कहा कि आपसे चाहते क्या हैं कि आप चुप रहें और पेशेंस रख के रिलेशनशिप की ग्रोथ को देखें, यानी कि ये आपके साथ कोई जल्दबाजी नहीं है, आपके साथ दो मुंह लगा के कोई बात कर रहा है, यानी कि दो चेहरे आपको दिखाई दे रहे हैं, अंदर कुछ और बाहर कुछ और बता नहीं रहे। और डेफिनेटली आपको कंट्रोल करने की इनकी माई वे और हाईवे चलने की, आपको कोई कुछ नहीं बताने की प्रवृत्ति इनकी है और डेफिनेटली ये अपने तरीके से चलते हैं आपके रिलेशनशिप में। मुझे ऐसा नहीं लगता कि आपको हर कोई बात बताते हैं, सिर्फ काम की बात आपसे करते होंगे और आपसे चाहते ही हैं कि आप पेशेंस रख के सिर्फ चुप रहें, ठीक है। कोई सवाल जवाब, कोई बहुत ज़्यादा बहस आपसे नहीं करना चाहता, ठीक है। ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ओवरऑल ये आपके लिए गिव अप नहीं करेंगे। थर्ड पार्टी सिचुएशन मुझे बहुत स्ट्रांगली आपकी रीडिंग में लग रही है, ठीक है। <clears throat> चलिए और देखते हैं आप किस मूड में हैं इस इंसान के लिए। यूनिवर्स गाइड कीजिए, एंजल्स गाइड कीजिए, डिवाइन गाइड कीजिए। लियो की एनर्जीज बताइए 2023 में अपने पार्टनर के लिए क्या होगी। आपके पार्टनर कोई भी हो सकते हैं, ध्यान रखिए, ठीक है, मेल फीमेल कोई भी। लियोज, आप अपने पार्टनर के लिए क्या एनर्जी रखोगे 2023 में? लियो की एनर्जी बताइए यूनिवर्स, लियो की एनर्जी बताइए यूनिवर्स। चलिए देखते हैं। एडजेसेंट पॉसिबिलिटीज़, जस्टिस मतलब sorry contract, appreciation and second chakra archangel Uriel. All right, देखिए आप जो है लियो, आप क्या चाहते हैं? डोर टू वैल्यू, यस, इनसे एक नई शुरुआत चाहते हो आप, ठीक है। एक दरवाज़ा खोलना चाहते हो जिससे आपकी एंट्री हो, आपकी कोई वैल्यू समझे। आप ये चाहते हो कि आपकी कोई कद्र करे, आपकी भावनाओं की कद्र करे। मुझे ऐसा लग रहा है कि इंसान जो है आपको भाव नहीं देता और आप इनके डेफिनेटली कुछ ऐसा अटैचमेंट है। मुझे कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड दिखा तो मुझे ऐसा लग रहा है आप किसी मैरिड पर्सन की बात कर रहे हो, ये आपसे मैरिड हो सकते हैं, लेकिन आपके मैरिज में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। इनकी तरफ से ये चाहते हैं कि आप चुप रहें, ठीक है, और आप चाहते हो कि आपको आपकी कोई वैल्यू करे, ठीक है। एडजस्टेंट पॉसिबिलिटीज़ मुझे ये बता रहा है कि येस, आप अपने अनकंसिडर ऑप्शंस को चेक करते हो, क्योंकि जहाँ से आपको कुछ गेन नहीं हो रहा वहाँ पे आप गिव अप नहीं, मतलब ऐसी एनर्जी है कि मुझे बहुत बिजी रहना है, मुझे अपने और ऑप्शंस को देखना है, मुझे अपना अपना खुद इंडिपेंडेंट होना है। मुझे ऐसा लग रहा है इस डोर टू वैल्यू यानी कि सबसे पहले आप अपनी वैल्यू किसी को बताना चाहते हो, ठीक है। ये जो कार्ड है मुझे आपकी रीडिंग में ये दिखाई दे रहा है कि आप जो है किसी को अपनी वैल्यू बताना चाहते हो, कोई आपकी वैल्यू नहीं कर रहा तो आप उसको जताना चाहते हो कि मैं भी वैल्यूबल हूँ, ठीक है। आप कुछ करियर साइड से कुछ करना चाहते हो, मुझे ऐसा लग रहा है। इवन आपकी लव रीडिंग है, लेकिन आप नई शुरुआत करोगे, लेकिन अपनी इंडिपेंडेंस को, अपनी सेल्फ रेस्पेक्ट को इंपॉर्टेंस दे रहे हो। मुझे ऐसा लगता है कि आप जस्टिस चाहते हो, यानी कि आप चीज़ें बैलेंस करना चाहते हो। अनबैलेंस चीज़ें आपकी अपने पार्टनर से जो भी है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड कोई भी हो सकते हैं, हस्बैंड वाइफ कोई भी हो सकते हैं, लेकिन आप जो है अनकंसिडर ऑप्शंस को चेक कर रहे हो, यानी कि जहाँ पे आपका मन नहीं है वो भी चीज़ें आप चेक कर रहे हो, क्योंकि इस इंसान के साथ आपको बहुत ज़्यादा एडजस्ट करके चलना पड़ता है। यहाँ पे चीज़ें अनबैलेंस है तो उनको बैलेंस करना चाहते हो। आप डेफिनेटली क्या करोगे 2023 में? मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बहुत सारे ऑप्शंस को चेक करोगे, बहुत सारा कुछ करना चाहोगे, एट ए टाइम बहुत सारे काम अपने ले ले लोगे, क्योंकि जहाँ पे आपको सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा उससे आप बैलेंस आउट करने की तमन्ना या फिर कहते हैं कि आशा खो चुके हो। अब आप डेफिनेटली अप्रिशिएशन खुद के लिए ऊपर ध्यान दे रहे हो, कुछ क्रिएटिव करना चाहते हो। आपके साथ इनकी डिज़ायर्स बहुत है, आपने बहुत डिज़ायर्स रखी हैं इनके साथ। मुझे लगता है कि इनके साथ कुछ ना कुछ कनेक्शन आपका ऐसा होगा जो कि चाहते हुए भी नहीं आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अप्रिशिएशन का कार्ड मुझे ये बता रहा है, कुछ क्रिएटिव आप इनके साथ करना चाहते हो, आप अट्रैक्टिव हो इनसे, अट्रैक्शन में हो, लेकिन ये जो इंसान है आपको शायद उस अप्रोच से नहीं देख रहे, ठीक है। तो ओवरऑल मुझे ऐसा लग रहा है कि आप, आपके पास भी चॉइसेस हैं, ठीक है। आप एडजस्ट करके चलने वालों में से हो, आप बैलेंस चाहते हो, लेकिन एक नई शुरुआत भी चाहते हो, ठीक है। ओवरऑल देख लेते हैं आपके लिए और क्या है, ठीक है। यूनिवर्स गाइड कीजिए। <clears throat> Number twenty four, six, fifteen, thirty six, thirty one, आप लोगों की कोई एज होगी लियो या फिर आपसे नंबर जुड़े होंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं और क्या है। लियो इस रिलेशनशिप को कैसे देखेंगे 2023 में। चलिए आपके लिए थ्री ऑफ सॉर्ट, जैसे कि मैंने कहा किसी बात को लेकर आप वाकई में मनमुटाव चल रहे हैं, ठीक है। वही बात मुझे यहाँ पे दिखाई दी। आप, आपकी फीलिंग्स क्या हैं अपने पार्टनर के लिए लियो, आपकी फीलिंग्स क्या हैं लियो की फीलिंग्स अपने पार्टनर के। Wheel of fortune, yes, wheel of fortune की एनर्जी को क्लैरिफाई कीजिए। Seven of wands, all right. आपके एक्शन क्या होंगे 2023 में अपने पार्टनर के लिए Leo? Ace of swords, all right. चाहते क्या हैं आप अपने पार्टनर से, चाहते क्या हैं लियो अपने पार्टनर से, आप चाहते क्या हैं? दो कार्ड, तीन कार्ड है, बहुत सारे कार्ड हैं, ये मैं नहीं लूँगी, ठीक है। आगे हम देखते हैं चाहते क्या हैं लियो, चाहते क्या हैं अपने पार्टनर से? टेम्परेंस, और देखिए वर्ल्ड। देखिए मुझे ऐसा लगता है कि आपका एक नया साइकिल शुरू होगा, ठीक है, सक्सेस के साथ शुरू होगा। 2023 में क्या होगा, एक नया साइकिल आपके साथ शुरू होगा, ठीक है। आ, ये नया साइकिल मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन के बाद, बहुत मतलब कहते हैं ना कि आपका एक सक्सेस तो आपको इस रिलेशनशिप में चाहते हो आप, और मिलेगी भी सक्सेस, ठीक है। आपको ये जो इंसान छोड़ेगा नहीं, ठीक है। लेकिन क्या है कि आपके रिलेशनशिप में आपका कहीं ना कहीं हार्ट ब्रेक होगा, कोई ना कोई चीज़ आपको इस रिलेशनशिप से धोखा मिलेगा, ठीक है। इस तरह की बातें हो सकती है। हार्ट ब्रेक से मतलब धोखा ही नहीं, बल्कि कोई ना कोई दिल दुखाने वाली बात आपको इस रिलेशनशिप में मिल सकती है 2023 में, ठीक है। आपकी फीलिंग्स क्या होगी, आप भाग्य पे भरोसा करके गिव अप नहीं करेंगे। मैंने इस व्हील ऑफ फॉर्चून को क्यों क्लैरिफाई किया है, भाग्य आपका पक्ष रहेगा, आप गिव अप नहीं करोगे। आप जब भी सोचोगे इसको कनेक्ट कट ऑफ करने की, तो डेफिनेटली कोई ना कोई चीज़ ऐसी होगी जब आप गिव अप नहीं करके अपनी तरफ से एक्शन लोगे, ठीक है। इवन आप एडजस्ट, जैसे कि सबसे पहले ही मैंने बताया कि एडजस्ट करके चलने वालों में से हो, यानी कि आप कोई भी परिस्थिति में आप एडजस्ट बना के चलोगे, ठीक है। यहाँ पे आ, आपके एक्शन क्या होंगे, आप बहुत ज़्यादा अपने आप में रहेंगे, ठीक है? आप डेफिनेटली बहुत, <laughs> मैं जैसे कहूँगी अकड़ में रहेंगे, मतलब अपनी अपनी वैल्यू आप किसी को बताना चाहते हो तो यस क्लियर कम्युनिकेशन आपका होगा, ठीक है? आप किसी के साथ शुरुआत तो कर रहे हो लेकिन बहुत क्लियर कट कुछ कम्युनिकेशन के बाद आपको, मतलब आपकी जो कम्युनिकेशन थोड़ी सी हार्ड हो सकती है अपने पार्टनर के साथ, ठीक है? 2023 में ओवरऑल आप एक नई शुरुआत करोगे लेकिन बहुत क्लियर कट कुछ कम्युनिकेशन करके, ठीक है? हो सकता है कि वाद विवाद आप में थोड़ा बहुत हो जाए लेकिन आप एक शुरुआत करोगे लेकिन बहुत क्लियर कट कम्युनिकेशन के बाद। यहाँ पे टेम्परेंस का कार्ड चाहते क्या हो आप? उधर से चाहते हो कि आपके लिए कोई हीलिंग लाए, आपके लिए कुछ करे, आपकी कोई वैल्यू समझे। और मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बैलेंस यानी बैलेंस बना के चलना चाहते हो कि अगर मैं कुछ करता हूँ या करती हूँ तो मुझे उसके बदले कुछ मिले, ठीक है? तो मुझे ऐसा लग रहा है ओवरऑल आपकी अनबैलेंस चीज़ें हैं और आपकी जीवन में जो दुविधा इस बात की है कि जो आप चाहते हैं वो नहीं मिलता, ठीक है? आप गिव अप नहीं करेंगे इस रिलेशनशिप में, मुझे दिखाई दे रहा है, लेकिन चीज़ें आपकी अनबैलेंस, जगलिंग आपके मन में है, कन्फ्यूजन आपके मन में है, थर्ड पार्टी सिचुएशन, आप भरोसा नहीं कर पा रहे हो और चाहते हो कि आपको हील करे कोई, लेकिन वो हीलिंग आपको मिलती नहीं प्रॉपरली, ठीक है? तो ओवरऑल मुझे ऐसा लग रहा है चीज़ें आपकी बैलेंस हो जाएगी, एक नया साइकिल शुरू होते नज़र आ रहा है दो हज़ार दो हज़ार तेईस में, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ बातों को लेकर आपको क्लियर कम्युनिकेशन और हार्ट ब्रेक झेलना पड़ेगा, ठीक है? ये छोटी मोटी बात भी हो सकती है लेकिन बड़ी बात भी हो सकती है, ठीक है? तो ओवरऑल मेजर क्या हो सकता है, चलिए चेक कर लेते हैं हम। <clears throat> न्यूज़ गाइड कीजिए, एंजल्स गाइड कीजिए। कोई आपकी डिज़ायर्स पूरी नहीं कर रहा, आप किसी के लिए करते हो तो आपको बदले में कुछ नहीं मिल रहा है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। चलिए देखते हैं फर्स्ट फोर मंथ की एनर्जीज क्या है लियो के लिए, क्या मेजर हो सकता है फर्स्ट फोर मंथ में, मेजर क्या आ सकता है आपकी love life में, पर्सनल लाइफ में। ओ माय माय, जैसे कि मैंने अब रीडिंग में आपको बताया फर्स्ट फोर मंथ में ही चीज़ें थोड़ी सी अनबैलेंस दिखाई दे रही है। मुझे ऐसा लगता है स्टार्टिंग से आपकी कोई ऐसा झगड़ा फसाद, जैसे कि मैंने कहा एंजाइटी वाला कार्ड आया था उधर से भी, और आपका भी एडजस्ट करके चलने वाला कार्ड आया, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है जिसको आप फेस करोगे, ठीक है। फर्स्ट फोर मंथ में आपकी चीज़ें अनबैलेंस रहेगी, प्लानिंग चलेगी पर प्लानिंग पूरी तरह इंप्लीमेंट होने से पहले ही ख़त्म हो जाएगी, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। तो टावर मूवमेंट यानी कि अचानक कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आपके रिलेशनशिप में फर्स्ट फोर मंथ में आती नज़र आ रही है, ठीक है। ये ब्रेकअप या ब्रेक भी हो सकता है, ठीक है। चलिए और देखते हैं और क्या मेजर है मिडिल फोर मंथ में क्या है। स्ट्रेंथ, आप हिम्मत और ताकत रखेंगे। मुझे ऐसा लगता है कुछ चीज़ें आपको रियलाइज़ होगी और डेफिनेटली आपको सच बताने वाले हैं। मुझे ऐसा लगता है अपने पार्टनर से, जैसे कि मैंने कहा कि आप क्लियर कम्युनिकेशन करोगे, वही चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। हिम्मत ताकत रख के आप अपने लिए कोई स्टैंड लेते हुए नजर आ रहे हो, अपनी चीज़ों को किस मतलब जैसे कहते हैं कि आप इंट्यूटिव होके कोई बात करोगे, ठीक है। कुछ ऐसी बात जो कि आपको ताकत और हिम्मत दिलाएगी, ठीक है, ऐसा कुछ करोगे। चलिए और देखते हैं। और डोर टू वैल्यू मुझे ये बात बताया कि आपका कहीं ना कहीं career में कोई नया मोड़ आ सकता है, ठीक है। तो हो सकता है कि आप career साइड से कुछ अपॉर्चुनिटीज़ चाहते हो, तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे आती हुई नज़र आ रही है। चलिए देखते हैं।
लास्ट फोर मंथ में आप चैरियट यानी कि योद्धा बन जाओगे, <laughs> युद्ध करोगे और एम्प्रेस यानी कि आप अपने ऊपर ध्यान दोगे, अपनी खूबसूरती के ऊपर, अपने खान पान पे, आप अपनी ग्रोथ को लेके बहुत सजग हो जाओगे, अपने खुद पे ध्यान देना मुझे आपका बहुत, जैसे कि मैंने पहले ही समझाया आपको कि आप अपनी वैल्यू किसी को बताना चाहते हो तो मुझे ऐसा ही लग रहा है कि ये जो कार्ड है मुझे ये बता रहा है कि आप अपनी वैल्यू किसी को प्रूव करके दिखाना चाहते हो। तो 2023 में आप इसी के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास करते हुए नज़र आ रहे हो और एक योद्धा के रूप में, यानी कि आप जंग में उतर चुके हो योद्धा बनने के लिए और अपनी love life को सक्सेस करने के लिए, विजय प्राप्त करने के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल झेलोगे, ठीक है। इवन मैं यहाँ पे जीत आपकी होगी ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है, लेकिन ओवरऑल आप अपने ऊपर ज़्यादा ध्यान दोगे, ठीक है। इस इंसान से दिमाग हटा के मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अपनी ग्रोथ के ऊपर अपने लिए काम करोगे, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत अच्छी है, जब आपको कोई कुछ नहीं दे रहा तो आप किसी के लिए क्यों इतना करें, ठीक है। आप अपने ऊपर सेल्फ लव करोगे तो यस दुनिया आपके पीछे रहेगी, ठीक है। तो ये आपकी love life थी गाइस, और इसके बाद मैं आपका career देखूँगी, ठीक है। हाय लियो, मैं आपकी प्रोफेशनल लाइफ को चेक करने वाली हूँ। आपकी प्रोफेशनल लाइफ यानी कि career आपका कैसा रहेगा 2023 में। सबसे पहले आपकी ओवरऑल एनर्जीज देखूंगी मैं 2023 के लिए। ऑल राइट, लियोज़ की एनर्जी बताइए 2023 के लिए, प्रोफेशनल लाइफ 2023, Singh Rashi, career जॉब फाइनेंस कैसे रहेंगे, चलिए देखते हैं। Happy family, goddess of the moon, door to spirit, yin yang. All right, और यहाँ पे जर्नी, कोई ना कोई नई शुरुआत मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। आप ट्रैवलिंग करके कोई बिजनेस या career में कोई नई शुरुआत करेंगे, लेकिन इसमें कोई शिफ्टिंग नज़र आ रही है मुझे, ठीक है। आपका एक नया साइकिल शुरू होगा, कुछ डर आपके मन में रहेंगे, फैमिली सपोर्ट मिलेगा आपको, ठीक है। अगर आप जॉब कर रहे हो तो उसमें फैमिली सपोर्ट दिखाई दे रहा है। Number four fifty two thirty two twenty two two आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पे क्या है career साइड से, मुझे लगता है career साइड से आपको जॉब कहीं और मिलेगा, ठीक है। यानी कि आपकी शिफ्टिंग दिखाई दे रही है, कहीं ट्रैवलिंग करते हुए या बिजनेस ट्रिप मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। बहुत से लोगों के विदेश यात्रा भी हो सकती है, ठीक है। लिटरली कोई नई शुरुआत आपके career साइड से मुझे यहाँ पे आपकी मेन इच्छा या वो डिज़ायर दिख रही है, ठीक है। लेकिन ये डिज़ायर पूरी होती नज़र आ रही है, लेकिन शिफ्टिंग इसके या ट्रैवलिंग इसके साथ है, ठीक है। यानी कि ट्रैवलिंग या शिफ्टिंग आप करेंगे 2023 में, ठीक है। जॉब के सिलसिले में बाहर जा सकते हैं, कोई जॉब बाहर लगी है, ठीक है, ट्रांसफ़र हो सकता है। लिटरली अगर कोई नया जॉब है तो येस उसमें आपको डेफिनेटली ट्रैवलिंग से संबंधित कोई काम हो सकता है आपका, ठीक है। ओवरऑल आपको फैमिली सपोर्ट करेगी, जहाँ पे आप काम करते हैं वहाँ पे आपको लोगों का सपोर्ट मिलेगा। अगर आपको फाइनेंस की ज़रूरत है तो वो भी मुझे मिलता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। गॉडेस ऑफ द मून, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो आपकी इंट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी 2023 में, ठीक है। अपनी गट फीलिंग को फॉलो करेंगे आप, डेफिनेटली डर के आगे जीत है ये समझेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि कोई या तो किसी फीमेल का डर या फिर किसी कनेक्शन से कोई डर है तो मुझे ऐसा लग रहा है कोई जॉब वगैरह का डर है आपको या कोई फोबिया है किसी चीज़ का तो डेफिनेटली वो जाता हुआ नज़र आ रहा है। कुछ सीक्रेट से आप धुंधलेपन से बाहर निकलेंगे और एक अवेकनिंग होगी, ठीक है? एक अवेकनिंग से बदलेंगे, एक नई शुरुआत अपनी करियर साइड से करने वाले हैं और इसमें बिग चेंज मैं देख पा रही हूँ, ठीक है? ये नहीं है कि यानी कि आप सफलता के द्वार की एक नई सीढ़ी पे नया साइकिल शुरू करेंगे, ठीक है? ओवरऑल मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, चलिए और देखते हैं। <clears throat> Tarot से देखते हैं क्या अपॉर्चुनिटीज़ है आपके लिए। न्यूज़ गाइड कीजिए। लियोज 2023 फाइनेंस कैरियर कैसा रहेगा? career कैसा रहेगा? 2023 लियो, क्या पॉसिबिलिटीज़ है लियो के लिए? चलिए देखते हैं आपके लिए क्या है, क्या आएगा। We have ace of pentacles जैसे कि मैंने कहा एक नई शुरुआत तो मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रही है, ठीक है? Five of wands ace of cups justice and four of wands और यहाँ पे देखिए सिक्स ऑफ़ वॉन्स ओवरऑल आपकी नैया जो है पार लगेगी, ठीक है? 2023 में अगर आप जॉब की तलाश कर रहे हैं तो एक जॉब आपको मिल जाएगा, ठीक है? आपकी यात्रा ट्रैवलिंग मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लग रही है, यानी कि बिज़नेस ट्रिप आपकी बहुत हो सकती है, यात्राएँ बहुत हो सकती है। मुझे ऐसा लग रहा है करियर साइड से आप बहुत ज़्यादा यात्रा करते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है? जो भी आपका काम है, जो भी बिज़नेस है, उसमें आपकी ट्रैवलिंग दो दो बार कार ट्रैवलिंग का है, ठीक है? आप दुविधा में रहेंगे, ओवरऑल आपको ऐसा लगेगा कि दो चीज़ें, दो ऑप्शंस आपके पास रहेंगे, लेकिन एक दुविधा से बाहर निकल के कोई डिसीज़न लेंगे तो वो आपको ट्रैवलिंग करवाएगा, यानी कि एक नई शुरुआत होगी, लेकिन ट्रैवलिंग से शिफ्टिंग या ट्रैवलिंग हो सकती है, ठीक है। एस ऑफ़ पेंटिकल्स यानी कि कोई करियर साइड से कोई अपॉर्चुनिटी आएगी जिसमें आपका करियर स्टेबल होता हुआ नज़र आ रहा है। ये छोटी शुरुआत है जो कि आपको बड़े लेवल तक ले जाएगी। आ, कोई लड़ाई झगड़ा या कोई कंपटीशन अगर आप दे रहे हैं तो डेफिनेटली उसमें एक नई शुरुआत दिखाई दे रही है। रिजल्ट बहुत अच्छे आते हुए नजर आ रहे हैं। अगर पढ़ाई में अगर कोई कंपटीशन आप फेस कर रहे हैं तो उस कंपटीशन में आपको एक नई शुरुआत मिलेगी, जस्टिस आपको मिलेगी, जितनी मेहनत करेंगे उसका फल आपको मिलता हुआ नजर आ रहा है। एग्जाम में तो डेफिनेटली ये होगा, आप जितनी मेहनत से अपना काम करके आएंगे, एग्जाम का पेपर देंगे तो उसके अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट आते हुए नजर आ रहा है, ठीक है। आपको खुद को पता लगेगा कि मेरे साथ जस्टिस हुआ है, ठीक है। जस्टिस चीज़ें आपकी बैलेंस होगी, करियर साइड से आपको बैलेंस मिलेगा और डेफिनेटली जो काम करेंगे उसमें आपके काम को देखा जाएगा, परखा जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आपको सैलरी वगैरह मिलेगी, ठीक है। ओवरऑल कोई पार्टनरशिप में काम हो सकता है, यानी कि कोई अगर पार्टनरशिप में बिजनेस वगैरह शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी मुझे अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे आती हुई नजर आ रही है। सेलिब्रेट आप किसी चीज़ को या अपनी सक्सेस को करेंगे या फिर आपको जस्टिस मिल रही है तो यस, किसी लीगल इशू अगर आपके करियर साइड से है, कोई नौकरी में अदालती मामले प्रपंच में फंस रहे हैं तो डेफिनेटली ऐसे में आपको जीत मिलेगी। आप सेलिब्रेट करते हुए नजर आ रहे हैं और अपने करियर साइड से आपको सेलिब्रेशन आता हुआ नजर आ रहा है। एक बिग सेलिब्रेशन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ओवरऑल अगर आप पार्टनरशिप में कुछ करना चाहते हैं तो वो भी सक्सेसफुल रहेगा। देखिए, देखते हैं कि मेजर क्या रहेगा आपके लिए। <clears throat> यूनिवर्स एंजल्स गाइड कीजिए। मेजर फर्स्ट फोर मंथ में क्या होने वाला है लियोस के लिए?
सन, वाह लियो आप ही की एनर्जी है, मुझे लगता है रीबर्थ आपके किसी आ, किसी कोई जॉब है पुराना जो आपने छोड़ दिया था या कोई काम है जो छोड़ दिया था वो वापस करने लगेंगे। रीबर्थ आपको लग रहा है और डेफिनेटली खुशियों के साथ आपका रिकन्सलेशन अपने काम से होगा, यानी कि आप आप जो है किसी काम को छोड़ चुके थे वो वापस करने वाले, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। और अगर कोई बिज़नेस था जो ठप पड़ा था वो वापस स्टार्ट होने वाला है, यानी कि रीबर्थ, रिकन्सलेशन और एक नई ऊर्जा की किरण एक्टिव होने वाले हो आप किसी काम के लिए, ठीक है। जॉब वगैरह के लिए अपने आप को रेडी करोगे, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और देखते हैं क्या आएगा आपके लिए 2023 में। मिडिल फोर मंथ की एनर्जी, क्लियरिटी के साथ आप कुछ स्टार्ट करोगे, मुझे ऐसा लग रहा है। क्लियरिटी यानी कि अगर धुंधलापन था अपने जॉब में तो वो क्लियरिटी आने वाली है। चलिए और देखते हैं। सन का कार्ड अवार्ड को भी बताता है। कुछ लोग अवार्डेड रहेंगे, मीडिया में इनको पहचान मिलेगी आप लोगों को, ठीक है। सबके लिए नहीं होगा बट कुछ लोगों के लिए। फूल, वाव, आपकी जो करियर साइड से मुझे ऐसा लग रहा है एक ज़ीरो से स्टार्ट करना आपको बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। कोई काम है अगर आप ज़ीरो से स्टार्ट करना चाहते हैं तो ये आपको थोड़ा सा रिस्की मामला लगेगा, लेकिन आप जो करोगे, जो डिसीजन लोगे वो आपको खुशियाँ लाएगा। और definitely zero card major zero arcana होता है, यस, ये आपको फूल की एनर्जी यानी कि बहुत बिग सक्सेस दिलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे रिस्की जो लग रहा है उसका को कर डालिए, ठीक है। रिस्क के आगे ही कुछ होता है। बिजनेस करियर में रिस्क लेंगे तभी आपको सफलता मिलेगी, ध्यान रखिएगा। लास्ट फोर मंथ की एनर्जी देख लेते हैं हम। न्यूज़ गाइड कीजिए, एंजल्स गाइड कीजिए। फोर मंथ में लियोस के लिए करियर में क्या होगा? Four month, last four month. The world, yes again travelling, आपके कार्ड्स में ट्रैवलिंग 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 दिखाई दे रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है बिजनेस ट्रिप, विदेश यात्रा अगर जाना चाहते हैं, बिजनेस में कोई विदेश से अगर कोई बिजनेस है आपका या कोई जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो यस आपके उसके द्वार भी आपके लिए खुलते हुए नजर आ रहे हैं। एक नया साइकिल, एक नया फेज शुरू होगा जो कि ज़ीरो से स्टार्ट होगा, तो आपको बहुत सक्सेसफुल रहेगा। जजमेंट, कुछ रिकन्सलेशन <laughs> यानी कि कोई पुरानी चीज़ वापस स्टार्ट होने वाली है। दो दो बार मुझे ये मैसेज मिल रहा है, ठीक है। तो अगर कोई जॉब करना चाहते थे जो छोड़ छोड़ दिया था आपने पहले, तो वो वापस स्टार्ट हो सकता है। अगर कोई बिजनेस था जो वापस बिल्कुल ठप पड़ गया था तो उसको वापस ज़ीरो से स्टार्ट करना, आपकी मेहनत जो है रंग लाएगी, ठीक है, और वो स्टार्ट हो जाएगा और कुछ चीज़ें आपको रियलाइज़ होगी, ठीक है। एंजल्स अगर आपके साथ नहीं है तो एंजल्स को ज़रूर याद कीजिए, ठीक है। अपने एंसेस्टर्स को ज़रूर याद कीजिए, वो आपकी सफलता में बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट आपको देंगे, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग, आपको कुछ भी पसंद आए मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। थैंक यू सो मच, मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ। Bye bye guys.